प्रजातांत्रिक सरकार और पुलिस को बगैर सूचित किये भिन-भिन स्थानों पर रेड कर रही है और चार दिन तक और चार रातों तक वो रेड चली ये दिखाता है कि मोदी सरकार अपने भ्रष्टा चार को उजागर होते हुए देख लड़ खड़ा गई है इससे पहले कि मैं तफसील पर जाओं और पुनिया सहाब आपको डीटेल में बताएंगे देश को याद रहे कि 36 गड़ में 36 हजार करोड रुपे का अनुमानित नान घोटाला हुआ था वो सारी डाइरी जो गलती से 36 गड़ की पुलिस के हाथ में आ गई थी उनके सारे पन्ने एक पत्रकार गोश्टी में उस समय के प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी के अध्यक्ष बुपेश बगेल जी ने सी एल पी लीडर टी एस सिंग दियो जी ने और मैंने आपके समक्ष रखे थे और मैं केवल आपको याद दिलवाऊंगा उन डाइरी के पन्नों में क्या था उन डाइरी के पन्नों में एंट्री थी कि किस प्रकार से उस 36 हजार करोड का एक हिस्सा और ये साबित होना अभी बाकी है कथित तोर से नागपूर और दिल्ली भाजप्पक कारियाले में बेजा जा रहा था उस डाइरी के पन्नों में ये भी अंकित था कि किस प्रकार से 36 हजार करोड के नान गोटाले की भ्रष्टाचार का कथित पैसा दिल्ली के भारतिये जंता पार्टी के नेताओं तक आता था पूरा प्रांथ लूट लिया गया और यही नहीं ये पहली बार इस देश में हुआ कि पनामा पेपर्स के अंदर मुख्य मंत्री रमन सिंग जी पूरा मुख्य मंत्री रमन सिंग जी जो उन दिनों मुख्य मंत्री थे उनके बेटे और भाजप्पा सांसद अभी शेक सिंग का नाम आया यहां तक की पता भी आ गया पिता का नाम भी उसमें लिखा था पर मोदी जी ने कोई जाच नहीं की क्योंकि ED, CBI, Income Tax और DRI तो मोदी जी के गठबंदन सहे होगी है और दुर्भाग्य से इस देश की सबसे जाबाज और बहादूर और इलीट फोर्स जो हमारी सीमाओं की रक्षा भी करती है और कभी देश में कोई हुड़दंग या दंगे मच जाएं तो उसे नियंतरन करने के लिए भी जिस जाबाज फोर्स को मिल बुलाया जाता है मोदी जी ने अब उस जाबाज फोर्स सी आर पी एफ को भी मोदी शाह सरकार ने गठबंदन सहयोगी बनाने का दूस्सा हस कर दिया रात के अंधेरे में सीना जोरी और कवर अप करप्शन कवर अप बीजेपी करप्शन एक्सरसाइज में चार दिन से भारतिय जन्ता पार्टी की केंद्रिय सरकार ने 36 गड़की दो तिहाई बहुमत से चुनी हुई सरकार को बगेर सूचित किये चार दिन से इंकम टेक्स और सी आर पी एफ के साथ रेड्स का सिलसिला जारी का रखा है मोदी जी आप कहते थे कॉपरेटिव फेडरलिजम ये है कॉर्सिव सेंटरिजम कॉपरेटिव फेडरलिजम नहीं है ये संग्य सहयोग नहीं केंद्रिय जबरदस्ती है ये जो आप कर रहे है समिधान को रोंद रहे है संग्य धाचे को ध्वस्त कर रहे है और प्रजात अंतर को परास्त कर रहे है क्या देश इस परकार की ब्रष्टा चार पर परदा डालने की केंद्र सरकार की मनमानी को जबरदस्ती को सहेगा प्रशन ये है क्या अब 36 हजार करोड के नान गोटाले की जाच इसलिए रोक दी जाएगी कि उसके तार कहीं नागपुर की जमीन से और दिल्ली के सत्ता के गलियारों से जुड़े मिल गए तो पूरे भरश्टा चार का परदा फाश हो जाएगा एक इमानदार मुख्यमंत्री 36 गड़ भूपेश बगेल और एक इमानदार सरकार कॉंग्रिस पार्टी की जब 11,000 करोड का करज किसान का माफ करती है जब 25,000 रुपे क्विंटल वहां के किसान को जब प्रदान मंत्री जी के नजदी की उद्योगिक समूहों के भरश्टाचार और मनमानी के उपर शिकंजा कसा जाता है तो फिर इंकम टैक्स के साथ साथ अब CRPF को भी गठबंदन सहयोगी बना दिया जाता है मोदी जी आपने तो बाबा साहब के शब्दों को भी खंडद कर दिया जो उन्होंने समिधान में कहा था जब समिधान बना था जो उन्होंने कहा था और I am just reading to you जो उन्होंने कहा था के प्रान्थ और केंडरिये सरकारों की क्या जुम्मेवारी होगी और एक बात और बताईए चप्टिसगर्ड नकसल अफेक्टेड स्टेट है कई बार पुलिस और सी एर पी एफ की वरदी पहन कर वहां हमले हो चुके हैं ऐसे में अगर आप सिविलियन ड्रेस में इंकम टैक्स और साथ में सी आर पी एफ की वर्दी में लोगों को सरकार और पुलिस को बताए बगैर वहां भेजेंगे तो क्या कल को कोई और हादसा नहीं हो सकता और क्या प्रधानमंत्री और अमिच्छाजी युम्मेवार होंगे कल को अगर इसी प्रकार की दुरगट नहीं हो जाए यह बड़ा गंभीर विशे है जो मैं देश के स्मक्ष रख रहा हूं केंद्रिये रिजर्ब पुलिस फोर्स को किसी प्रांत की अधिकार शेत्र में जबरन भेजना इससे जगन्य अपराद प्रजात अंतर के खिलाफ कोई हो ही नहीं सकता आपने केवल समिधान को पाउं तले नहीं रोंदा आपने केवल संगिये धांचे को ध्वस्त कर कूडेदान में नहीं फैंका आपने इस देश के प्रजात अंतर पर हमला किया है मोदी जी चतिस गड़ के लोगों ने एक ब्रश सरकार को भाजप्पा सरकार को बाहर का रास्ता दिखाया जिसने अने को अने को घोटाले किये थे चतिस गड़ की प्राकिर्टिक संपदा को जिस निर्देयता से भाजप्पा ने बांटा मोदी जी के चहेते उद्योग पतियों को 36 गड़ में जिस प्रकार के घोटाले हुए आज जब एक इमांदार सरकार उनकी जाच कर रही है तो अब आप तो अब आप वहां की कानून व्यवस्था को भी अपने हाथ में लेना चाहते है इससे बड़ी हिटलर शाही क्या हो सकती है ये देश ये देश ब्रष्टाचार पर परदा डालने की आपकी चाल को समझ गया है प्रधान मंत्री जी ग्रह मंत्री जी अगर ब्रष्टाचार के तार दिल्ली के गलियारों या नागपूर की सीमा से जुड़े हैं तो वो ब्रश्टाचार के तार उजागर होंगे अवश्य और हम इसके लिए कटी बद हैं निस्नल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो निस्नल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निस्नल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेर करें लाइक करें कमेंट जरूर करें